विल्कम टू माई चैनल एसकी नोलिज कलास दोस्तो आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कलास टेन सकेंड टेर्मिनल एकजाम 2022 सोशल साइंस सब्जेक्टिव कोश्चन ठीक जो कि दोस्तो आपको इससे हूँ बहु लड़ेगा वीडियो को लास तेक देखेगा अग कि सकतियों की बरलीन जर्मानी में एक बैठक हुई इस बैठक में इन सकतियों ने अफरीका को उसके नक्से पर ही लकीरे खीच कर आपस में बांट लिया इसे अफरीका का कागजी विभाजन कहते हैं चलिए दोस्तों अगला को संदेख लेते हैं दोस्तों और दोस्तों त् विश्वास खुद पे रखिए चलिए दूसरा कोस्टन देख लेते हैं भूमंडलिये करन किसे कहते हैं इसका उत्तर है जीवन के सभी छेतरों के एक अंतरराष्टिये स्वरू को जिसने दुनिया के सभी भागों को आपस में जोर दिया है भूमंडलिये करन कहा जाता है दोस जोस्तो यंग इंडिया समचार पत्र के बारे में बताएं इसका उत्तर है यंग इंडिया नामक पत्र का संपादन महत्मा गंधी के दुवारा उनके बिचारों एवं राष्टिये बाद अंदोलन का प्रचार करने के लिए किया गया था इस पत्र के माध्यम से गांदी जी ने सरकार को अपने राजनीतिक दर्शन एवं राजनीतिक कार्य कर्मूम से अवगत कराया तथा भारत के आवाम को एक बरे अंदोलन के लिए परिशिक्षित किया चलिए दोस्तों अगला सवाल देख लेते हैं चौथा नमर का चौथा नमर कोशन इरोपिय इतिहास में घेटो का क्या महत्व है इसका उत्तर है यह सब्द मध्य इरोपिय देशों में यहूदी वस्ती के लिए परियोग किया जाता था आज की भासा में यह एक धर्म पर जाती या सम्मान पहचान वाले लोगों को दरसाती है गेटो करन मिश्रित ब्यवस्ता के अस्थान पर एक समुदाईक ब्यवस्ता थी जो समुदाईक दंगों को देशी रूप देते हैं चलिए दोस्तों अगला कोस्चन देख लेते हूं अगला कोस्चन है पांच निमर का संगहात्मक सासन क्या है इसका उत्तर है दोस्तों संगहात्मक सासन का तत पर यह ऐसे सासन से है जिसमें सासन की सक्ति केंद्र और परांतों में विभाजित होती है यह सक्ति विभाजन अमविधान का लिखित होना तथा केंदरो परांतों के मध्य विवादों का निप्टारा करने के लिए एक स्वतंत्र संगे नियाले की अवसकता है। संगहात्मक सासन में केंदर और परांतों दोनों ही अपने अधिकार छेतर में स्ववियत होते हैं। चलिए दोस्तो अगला सवाल देख लेते हैं अगला सवाल है जन संगर्च या अंदोलन किसे कहते हैं इसका उत्तर है कभी कभी लोग बिना संगठन के अपनी मांगे के लिए एक जूट हो जाते हैं इससे पनपी गती बीधिया धन संगर्च या जन अंदोलन के रूप में पर आत नमर का को से नहीं कौन है इसका उत्तर है ग्राम पंचायत के परमुक्षा रांग है उनके नाम है पहला ग्राम दूसरा मुखिया इस तरह ग्राम रख्षादल चोथा ग्राम कचहर चलिए दोस्तो नेकशन देख लेते हैं और वीडियो को लाइक नीके लाइक कर दीजिये चैनल को भी सुस्क्राइब कर देजिए क्योंकि दोस्तों हम हमेशा स्टूडेंट को जागरू करते हैं परने के प्रति चलिए दोस्तों आठ नमर का कोसेन है सतत विकास क्या है तिसका उत्तर है विकास की वह परिकिरिया जिसमें बरतमान की अवे सकता तथा ऐसा विकास जो जारी रह सके टिकाओ बन रह सके एवं वाभी पिढ़ी के विकास में सहायक हो चलिए दोस्तों नो नमर का कोसेन देख लेते हैं नो नमर का कोसेन ने साख मुदरा किसे कहते हैं इसका उत्तर है साख पत्र से अधार पर साक्षर इंकम आदान प्रदान होता है जैसे चेक ड्राप आदी चलिए दोस्तों अगला कुर्ष्चन देख लेते हैं दस नमर का दस नमर का कुर्ष्चन ने खादर और बांगर मिट्टी में अंतर अश्पस्ट करें इसका अवतर खादर मिट्टी नदियों के बार के मैदान की नवीन वारिक कनो वाली कांप मिट्टी को खादर मिट्टी कहते हैं बांगर मिट्टी नदियों द्वारा जमा की गई पुरातन कौंप मिट्टी को बांगर मिट्टी कहते हैं ठीक दोनों हो गया दोस्तों चलिए अगला कोस्टन देख लेते हैं अगला कोस्टन है उब्होकता उद्योग से आप क्या समझते हैं इसका उत्तर वैसे उद्धोग जिनसे उभोकता सीधे तोर पर जूरे होते हैं उद्धोग कहलाते हैं मोवाइल तेल आदी उद्धोग हैं चलिए नेक्स्क्स्थण दोस्तों अ कि बारें नमर के को स्टन है इन्सीटू परियास क्या है तो इसका उत्तर है वन जीवों को उनके प्राकिर्थिक आवास में संरक्षित करने का परियास इन्सीटू परियास कहलाता है चलिए दोस्तों तेरे नमर का कोस्चन देख लेते हैं तेरे नमर कोस्चन है भारत के लिए जल मार्ग का क्या महत्व है इसका उत्तर है भारत के लिए जल मार्ग का महत्व इस परकार है पहला है भारत का विदिसी बेपार जल मार्ग से होता है दूसरा है यह पडिवहन का सर्वत्तम सस्ता साधन है तिसरा है खनीजों पर नियंतरन के अलावा उनके विकल्पों को खोजना चोथा है खनीजों के नियंतरन दोहन पर नियंतरन उनका तथा कच्चे माल के रुप में सस्ते विकल्पों की खोज और पांचवा है दोस्तों खनेजों के अपसिस्ट पदार्थों का बुद्धी मताप पुर्वक उपियोग चलिए दोस्तों अगला कॉर्षन देख लेते हैं चौदान मर्गम चौदान और कॉर्षन भुकम क्या है इससे बचाओ के किनी दो उपाईयों का उलेक करें दोस्तों यहां उपाईयों लिखाना होना चाहिए यहां गलत है उपाईयों होगा उत्तर है इसका धार्ती में उत्पन उर्जा तरंगे चटानों में कमपन उत्पन करती है इस कमपन का केंदर जब अस्थल खंड होता है तो उसे भुकम कहते हैं भुकम एक प्राक्रतिक अब दूसरा है दोस्तों भुकम के पूर्व अनुमान पर सक्रियता परदसन दुआरा चलिए अगला कोस्टन 15 नमर का लाश कोस्टन है दोस्तों आपदा कितने परकार की होती है इसका उतर आपदा मुख्य रूप से दो परकार के होते हैं पहला प्राकृतिक अब्दाएं तथा दूसरा मानव निर्मित अब्दाएं चक्रवाद भुसकलन भुकम सुखार चुनामी आदी प्राकर्तिक अब्दाएं हैं मानव द्वारा जनित अब्दा जैसे आतंगवाद तो भूर्बंबलास वनो का विनास आदी मानव निर्मित है ठीक तो दोस्तों आज की वीडियों सब्सक्राइब कर लिजिए और घंटी को दबातोल कर लिजिए